नमस्कार दोस्तों आप सभी को मेरे चैनल पर स्वागत है आज हम लोग पढ़ेंगे नियू लेंज का अस्टक नियम इसके पिछले वाले वीडियो में हम लोग पढ़ चुके थे कि कैसे अरेज्मेंट करते हैं तथा आवार सरनी को कैसे हम लोग इस्तिहास जानने थे उसके पहले जो भी थे इससे टॉबर और राइन determined उन्हों ने नियम दिया था तो उसी के आधार पर इंहों ने वी एक नियम दिया प्रमानुद्रैमान के बढ़ते करम पर नियम दिया यह ब्रोटिज के बिग्ध्यानिक थे 1866 इसेन उन्हों ने अश्टक नियम दिया इस जब न आप आवार्थ सरनी के बारे में जानते होंगे तो यह वाला जो होरिजेंटल वाला लाइन होता है होरिजेंटल वाला को बोलते हैं और जो भर्टिकल लाइन होता है उसको बोलते हैं ग्रूप आवार्थ सरनी में तो जो भर्टिकल लाइन हो ग्रूप है तो इन्होंने थे सबीडेमेंट के पर्मानु द्रेमान बढ़ते में सजाये हुए थे और पर्मानु द्रेमान का अनुसर यह नहीं सकते हुए इसका पहले सखा है कि कोई भी साथ उलिमाथी उलिमिन्ट से होते हैं और नहीं जो नहीं है कि और जुद घृती है इसकृन पर परपटी सिमनर फिर फिर निगें उसके वाद जब आगे इसके वार रिमिया तो बहुत जादा खामिया इसमें दूसरा कमी था कि को वाल्य च राखंड और नीकेल को हाइलोजन इलिमेंट के साथ राखा गया था वे फ़्लेशन पहले हो ज्ट करने इनके बारे में ज्रूरी हो और बहु ज़्यादा और सबसे ज़्यादा है सबसे ज़्यादा क्योंकि इन्हों नहीं सबसे अच्छे रूप से सजाया कुछ कुछ कमिया रही लेकिन उसको बाद में दूर कर दिया गया तो अब हम लोग जानते हैं कि यह कैसे बनाए थे इसमें मेंडरीव का आवादसा ने इन्हों ने 1866 में अस्टक के नियम आया उसके बाद चार सलवाद 1879 इसमें इन्हों ने दिये इन्होंने क्या बताया जब यह दिये थे तब 3600 इलिमेंट्स थे यह परमानुद्रिमान के सजाये थे जैसे पहले भी जो भी डॉल्टन के बाद जो भी वेग्यानिक आया सभी कि सभी परमानुद्रिमान के बढ़ते करम में सजाया लेकिन इन्होंने इस रसाइनिक और भौती सब्सक्राइब को अपनाया क्यों कि इन्होंने जो सारे रियक्शन कराए थे सारे तात्वे के साथ इन्होंने 63 63 काड़ बनाए और उस काड़ पर सभी इलिमेंट्स के जो रियक्शन उनको लिखे थे तो आप हम लोग जानता है कैसे रियक्शन हुआ था लिखते थे शारे और उसके साथ और उसके अनुसार जो भी गुनाते थे उनको काड़ पर लिखते थे तो इन्होंने कोई भी आर तत्वे होगा जिसको hydrogen oxygen के साथ इन्होंने अभिकिरिया कराया hydrogen oxygen क्यों क्योंकि यह ज्यादा तर elements के साथ chemical reaction करते हैं इसलिए hydrogen और oxygen को चूने थे 63 card बनाया है 33 card पे सभी के जो तत्वे है oxygen के साथ क्या reaction हुआ और जो तत्वे होगा hydrogen के साथ क्या reaction हुआ उस card पे लिखते थे और उसका परमानुद्रमान को नापते थे और उसके अनुसार इनको सजाए और यह किस तरह से सजाए एक सारनी बनाये थे और जो गृप जो होता है और वर्टीकल लाइन होता तो यह बहुँत है में सजाए uçान उसके बद लिखियम पोटेशियम सब्सवेशाज इसका उसका बेल कई सबसार इसका टे enemies तो यह सारे जो भी भ्यार्ण से था वह समान होते थे सबी आवार्द के साथ वह बढ़ते थे पहला ऑपर चार यहां आप से नीचे आने पर आपर से नीचे आएंगे लिटियम में दो है दो और्बिट है सोडिया में जाएंगे तो तीन और्बिट है तो फरमानु का साज भी बढ़ता था इन्हों ने इस रूप से सजाया और इस रूप को कुछ कमिया रा गया था कि है यहां पर हम लिख दी हैं लेकिन यहां पर यह सही जगा नहीं था तथा कुछ समस् सानिक है उनका अस्थान नहीं दिया गया था तो उन्होंने अधूनिक और उसको आघ सभी कमी नहीं निकाल पाई उसी के माना जाता है और वही सबसे ज्यादा तो यह था मेंडली का वार्षा नहीं आप इसमें से जो भी क्योंचन पूछे जाते हैं आप अच्छा से समझ चुके होंगे और कुछ अपने सेल्फ स्टेडी करके समझ लेंगे तो जय हिन जय भारत